Hello everyone, welcome back to my channel. First of all happy Ganesh Chaturthi to everyone. दो दिन बाद ही Ganesh Chaturthi है, तो मैंने ये वाला मेकअप लुक जो है वो क्रिएट किया है। मैंने कोशिश की है साड़ी भी, और जो nauvari साड़ी होती है उसको लगाने की, मेरे पास वो नहीं थी, बट मैंने मैनेज करके जो भी थी उसको इस तरीके से कुछ स्टाइल अप किया था मैनेज करके। और बिंदी भी नहीं थी, उसको भी मैंने बस ऐसे ही आ, लगा कर जुगाड़ बनाया है। तो गाइज़ अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो मेरी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, शेयर करना मत भूलिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप पहली बार आए हैं, और बेल बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा। तो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और देखते हैं ये लुक कैसे करना है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर निविया की जो लिप ग्लॉस होती है वो मैंने यूज़ की है। उसके बाद मैंने रोज़ वाटर जो होता है उसको मैंने इस तरीके से अपने फेस पर लगाया है। आपके पास टोनर है वो भी आप लगा सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पर निविया की मॉइस्चराइजिंग क्रीम जो है वो यूज़ की है। ये काफ़ी लाइट वेट होती है, वैसे तो मैंने ज़्यादा ली है क्योंकि मेरी स्किन इन दिनों पता नहीं क्यों काफ़ी ड्राई जो है वो हो रही है, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंड है और पानी भी कम है। जितना जब मुझे याद आता मैं पानी पी लेती हूँ, तो नहीं तो पानी बहुत कम पिया जा रहा है मेरे से, तो जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम हो रही है मुझे। तो मैंने अच्छे तरीके से मॉइस्चराइज़ जो है अपने फेस को और नेक को कर लिया है। उसके बाद एओ का मैंने ये इल्यूमिनेटिंग प्राइमर जो है वो यूज़ किया है क्योंकि मुझे थोड़ा सा ग्लॉसी सा चाहिए। तो देख सकते हैं आप कितना अच्छा ग्लो इसने आपके फेस को आ, आपके फेस नहीं मेरे फेस को प्रोवाइड कर दिया है। काफ़ी ग्लॉसी सा जो फेस है इसके साथ ही लग रहा है। तो इसके बाद मैंने यहाँ पर एक बी एच कॉस्मेटिक्स की फाउंडेशन है, दूसरी मेबलिन की stay matte foundation, not stay matte, velvety जो होती है ना वो वाली फाउंडेशन है, दोनों को मैंने मिक्स किया है। तो मुझे याद आया कि मैंने कलर करेक्शन नहीं किया है, तो इसलिए मैं वहीं स्टॉप हो गई। और मैंने पहले ही मैक का जो कंसीलर पैलेट है उसको यूज़ करके करते हुए मैं अपनी जो कलर करेक्शन है माउथ के अराउंड, आपको पता है मेरी थोड़ी सी पिगमेंटेशन है, पहले तो बहुत ज़्यादा होती थी, अब बहुत ज़्यादा कम हो गई है। और उसके साथ मैंने पहले इसको कंसील कर लिया है और न्यूट्रलाइज़ कर लिया है। उसके बाद फिर से मैंने फाउंडेशन जो मैंने मिक्स की थी उसको अप्लाई कर लिया है। डॉट डॉट करके आपको अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद एक जो डैम्प ब्यूटी ब्लेंडर होता है, सेमी वेट होना चाहिए आपका, ठीक है। आ, उसको अच्छे तरीके से निचोड़ लें, बिल्कुल ड्राई कर लें, बिल्कुल भी पानी जो है वो ड्रिप नहीं होना चाहिए आपके ब्यूटी ब्लेंडर से। उसके साथ आप इसको अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लें। अभी आपको ये थोड़ा सा वाइट दिख रहा होगा मेरी स्किन टोन से, एक तो ये जो है ऑक्सीडाइज हो जाएगा, दूसरा क्या है मैं ना लाइट के बहुत ज़्यादा क्लोज होती हूँ और यूज़ भी मैं वाइट लाइट जो है वो कर रही हूँ क्योंकि मेरे पास इतनी आगे स्पेस नहीं होती कि मैं काफ़ी दूर तक अपनी लाइट जो है वो रख पाऊँ, तो मेरे फेस के काफ़ी क्लोज़ रहती है हमेशा लाइट, तो उसकी वजह से भी आपको थोड़ा सा ये ज़्यादा लाइट लग रहा होगा, बट इतना ज़्यादा लाइट नहीं है।
थोड़ा सा है बट वो ऑक्सीडाइज हो जाएगा और उसको मैं पाउडर के साथ भी सेट कर लूँगी। तो ये वाला जो पाउडर है वो मैंने यूज़ किया है, बनाना पाउडर है। जो भी आपको प्रोडक्ट्स मैंने यूज़ किए हैं उनका लिंक तो मैं कह नहीं सकती, वो जो मैंने यूज़ किया उस वो आपको बता दूंगी कि कौन सी ब्रांड के हैं, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं। तो उसके बाद मैंने s r का ये वाला brow powder kit जो यूज़ किया है, उसमें से मैंने डार्क ब्राउन एंड ब्लैक दोनों शेड्स को मिक्स करके आईब्रोज पर लगाया है। पहले लाइन लगानी है, पीछे की तरफ आप अपने आईब्रो को सेट करें, जो प्रोडक्ट बचा है उसके साथ आगे की तरफ सेट करें, ठीक है, ताकि नेचुरल सा लगे, ओवर ना लगे। उसके बाद स्पूली की ब्रश के साथ इसको आप अच्छे तरीके से ब्लेंड कर दें ताकि एक्स्ट्रा प्रोडक्ट है जो ना लगे। उसके बाद मैंने ये वाला पैलेट यूज़ किया है जो मैंने आपको दिखाया है, उसमें से ये वाली मैंने शेड यूज़ की है, मैरून टाइप की है, लेकिन बहुत ही कम कम लेकर मैं अपने आ, जो ट्रांजिशन शेड है वो बना रही हूँ। ये मैरूनिश है। तो मैंने टेप लगानी थी, पहले मैं भूल गई तो बाद में मैंने लगा ली थी इस तरीके से। और जितने मुझे पिगमेंटेशन इसकी चाहिए मैंने मतलब उसको अच्छे तरीके से उस तरीके से ब्लेंड किया। उसके बाद मैंने ये वाला शेड लिया है, एक हेलो टाइप का लुक जो है वो मैं क्रिएट कर रही हूँ। और इनर और आउटर दोनों पर मैंने ये वाला जो शेड है वो मैंने लगाया है। Teal blue teal blue kind का शेड है, ये मिक्स सा है, तो इस तरीके से लगा रही हूँ। अगर आपको दोनों को बीच में ज्वाइन करना चाहें तो भी आप दोनों आ, मतलब दोनों कॉर्नर्स को ऊपर से ज्वाइन कर सकते हैं, बट मैं आज ज्वाइन नहीं करने वाली हूँ, इस तरीके से ही रखने वाली हूँ। तो उसके बाद लगाने के बाद मैंने जो ब्लू की लाइंस वगैरह है ना उनको अच्छे तरीके से ब्लेंड कर दिया है। हमें कहीं दिखना नहीं चाहिए कि लाइंस हैं, ब्लेंडिंग आपकी अच्छी होनी चाहिए। तो पिगमेंटेशन इसकी कम हो गई थी, मैंने फिर से थोड़ा ब्लू शेड को अच्छे तरीके से अप्लाई किया है। ये जो जो ये वाला पैलेट है ना उसकी पिग कुछ कुछ जो आई शेडोज़ हैं उसकी पिगमेंटेशन बहुत अच्छी है, कुछ कुछ पाउडरी हैं, मतलब बहुत अच्छा पैलेट मैं नहीं कहूँगी इसको, बट इसके कलर्स जो हैं वो बहुत प्यारे हैं। कलर्स को देखकर ही मैंने इसको ऑनलाइन परचेज़ किया था, बट पिगमेंटेशन के लिए काफ़ी बार इसको आपको लगाना पड़ता है। उसके बाद मैंने यहाँ पर ना स्विस ब्यूटी का जो लिक्विड आईलाइनर है ना वो मैंने यूज़ किया था। इसका जो वॉन्ड है ना बहुत मतलब स्टिफ सा है, तो मतलब मुझे बहुत डिफ़िकल्ट लगता है स्टिफ जो ब्रश होते हैं, जो टिप होती है उनके साथ लाइनर को अप्लाई करना, उसके इसलिए मैंने उसको छोड़ दिया, बड़ा डिफ़िकल्ट लग रहा था मुझे। और उसके बाद मैंने ना यहाँ पर इन कलर्स का जो पेन आईलाइनर है ना वो मैंने यूज़ किया है। मुझे वैसे सच बताऊँ, मुझे सबसे बेस्ट कंफर्टेबल लगता है ब्रश वाला जो आईलाइनर, लिक्विड आईलाइनर होता है ना, उसके साथ लाइनर अप्लाई करना। मैं बहुत कंफर्टेबल रहती हूँ क्योंकि मैंने जब से लाइनर लगाना स्टार्ट किया है तब से उसी को ही यूज़ किया है, तो मैं उसके साथ ज़्यादा कंफर्टेबली लाइनर जो है वो लगा लेती हूँ। उसके बाद मैंने लाइनर लगाने के बाद ना टेप रिमूव अभी नहीं की थी क्योंकि वेट था लाइनर, तो मुझे चाहिए था कि वो सूख जाए। अगर मैं गीला गीला उसको खींच लेती तो वो शायद ख़राब हो जाता। तो तब तक मैंने सोचा कि चलो मैं अपनी कंटोरिंग फेस की कर लेती हूँ। और सेम जो ब्रो किट मैंने यूज़ की थी ना उसमें से मैंने ब्राउन शेड लिया है और मैं जो मेरी हॉलोज ऑफ माई चीक्स हैं, मेरी जो लाइन है, मेरी थोड़ी सी डबल चिन है, वहाँ पर मैं इसको लगाकर उसको थोड़ा सा शेप दे दूँगी, मतलब मेरा फेस स्कल्प्ट हो जाएगा। उसके बाद मैंने टेप हटाई और जो एक्सेस था कोई भी फॉल आउट वगैरह उसको डस्ट ऑफ कर दिया। और यहाँ पर मैंने जो यूज़ किया है लैक्मे का काजल जो है वो मैंने यूज़ किया है और ब्लैक शेडो के साथ इसको ब्लेंड किया। उसके बाद वही मैरून शेड के साथ थोड़ा सा मैंने नीचे काजल को ब्लेंड किया और वही जो गोल्डनिश शेड थी, मतलब कॉपर टाइप की शेड थी जो मैंने ऊपर लगाई थी, उसी को नीचे मैंने इस तरीके से लगाया है। और अब मैंने मेज़ का ब्लशर लिया और ये वाला जो शेड है ब्लशर का वो मैं यूज़ कर रही हूँ। टैप टैप करते हुए आपको ब्लशर को अप्लाई करना है। उसके बाद मैंने मेबलिन का क्रोम highlighter लिया है, उसको मैं जहाँ भी मेरे हाईएस्ट पॉइंट्स हैं वहाँ पर मैं लगा रही हूँ। जो कंटोरिंग वाला पार्ट है वो आप स्किप कर सकते हैं अगर आपको ज़रूरत नहीं है। अपनी लैशेज़ को कर्ल किया और उसके बाद Insight का मस्कारा यूज़ कर रही हूँ। Insight का मस्कारा का जो पीछे का ब्रश है ना वो तो निकलता ही रहता है, इतना ज़्यादा लूज़ है ना, बार बार वो निकल जाता है। तो ये Insight का मस्कारा लेकर मैं अपनी आई लैशेज़ को कर्ल कोट कर रही हूँ। उसके बाद मुझे लगा कि थोड़ा सा और मुझे इंटेंसिफाई नीचे की लोअर लैश लाइन को करना चाहिए, तो ब्लैक एंड वो वही मैरून शेड के साथ वापस किया। लिपस्टिक लगाई मैक की और सेटिंग स्प्रे भी मैंने मैक की यूज़ किया है। So this is the final look. Don't forget to like, share and subscribe to my channel. Support me guys. So see you in my next video. Until then, bye bye.